हालो वर्वान वेल्कम बैक टू प्रैक्टिस मॉख आप सभी के लिए एक बहुती बड़ी अप्पोर्चुन्टी है इस्पेसली पर दे बी टेक बी एंड बेस्टी स्टुडेंट के लिए जो लोग जो लोग क्या कर रहें जो लोग जाम की प्रिपेसंग कर रहें तो आपके पोस्ट राने वाला वह पोस्ट राने वाला जूणियर एग्स्क्रिटी का ठीक है यह बहुत भाड़ी वेकंसिया जुज नंबर आप्पड़ी आपको ब्लच्टा मैं इस वीडियो में करने वाला हूं कि यह जो पोस्ट है वह किसका पोस्ट आपके पास जूणियर और अगर मैं बात करूं कि टोटल नंबर पोस्ट की ठीक है तो दोगो नेम अब देख सकते हो जूनियर एक टिक पर एयर ट्रफिक कंट्रोल के लिए पोस्ट निकाली गई है और जिसे टोटल नंबर पोस्ट कितना है 496 चाहनी कि 496 नंबर पोस्ट टोडल नंबर पोस्ट है जिसमें से जनरल के लिए टोटल नंबर पोस्ट है कितना वन डबल नाइन है ठीक है आप देख सकते हो जनरल के टोटल नंबर पोस्ट कितना है वन डबल नाइन है और यहां पर EWS के लिए मैंसन है 49 है OBC के लिए नॉन क्रीमिलियर के लिए कितना नंबर है 140 है SC के लिए 75 है और एस्टिक ले टोटल नंबर आप पोस्ट था 33 है यानि कि टोटल 492 नंबर आप पोस्ट पर रिक्रूटमेंट होना है और यह जो वैकेंसी यह किसके तरफ से रिलीज की है यह डबल ए आई की तरफ से यानि कि एरपोर्ट अथोर्टियाफ इंडिया की तरफ से मैं बता जो जौब करने का एक सेलरी फैकेज है वह बहुत हैंटसम सेलरी है इन सारी बात का भी मैं डिसकेशन करने वाला हूं सबसे पहले बात करने नंबर आप पोस्ट आप देख सकते हैं और अगर बात करने हैं यहां परarelंच की तो यहां पे जो क्लियर आलीप volume बैचलर्स डिए अफ त्री इस तर्म इसका मतलब ब्सक्राइब फिजिक्स और मैथमेटिक्स आप बोल सकते है ऐसे आपके पास ब्सक्राइब फॉल टाइम रेगूलर बैचलर्स डिए अब बैचलर्स डिग्री में आपके पास हो जागा इन इंजिनरिंग इन डिस्सिप्लीन फिजिक्स एंड मैतमेटिक्स शुड़ी सब्जेक्ट इन इन एनी वन आदर समस्टर सर्कूलम मतलब क्या हो गया मतलब यह कि सर आपके पास बीटेक की डिग्री वनीची या तो फिर बीटेक में बेचाहिए आपके पास मैंुंसर नहीं है कि आपके पास फिजिक्स सीमश्टर में आपका फिजिक्स और समस्टर में आपको अन have इसका मतलब सिंपल सिय समझो कि अगर आपने ब्यस्ट कर रहा है तो भी आप इस पोष्ट के लिए ऐलिजबल हो बट आप यह दकना ना फीजिक्स और मैथ क्या होना चीए फीजिक्स और मैथ में ब्यस्ट होना चीए अगर आप फिर आप किसी भी ब्रांज से आप इंजिनरि दोनों आनी चाहिए एक मिनिममम् क्यालिफिक्स ने आप यह हो गया दूसरा आपके बात करूं यह तो ओगया यहां पर कुछ और बात लिखेंगे यह हैं यहां पर क्या लिखेंग आपका बीटे क्या ब्यस्ट जो भी आपका ग्रेजूएशन है वह किसी होना छीए फिर् अब कि आपको क्या होना चीए आपके मार्क्स परस होना ही मैंडेटरी है ऐसा कुछ निए परसंटेज मेंशन नहीं है उसके बाद आप देख सकते हो कि है कंडिडेट हैसे भी इवी टेक एंड बेस आप देख सकते हो क्या होग विए विटेक विए मैंने भी आपको बताया था है बी अरवी टेक इन तीनों के लिए क्लिया क्या कर सकते हो अब अब और डिग्री अरलाओट टू अप्लाइब एसेंसेंट्यक्वाइफिकरी प्रस् मैक्सिमम एज लिमिट आपके पास है 27 years का ठीकि आप 27 से ज्यादा नहीं होना चीए मैक्सिमम एज लिमिट आपके पास मेंशन है 27 का और यहां पर डेट मेंशन है कितना 30 अप नॉवंबर 30 अप नॉवंबर अगर आप देख सकते हो एज भी आपको मिल जाएगा बाकी सभी सभी जाम की तरह कि कितना मिलेगा फाइफ यह कितना के लिए और ट्री यह कितने के लिए अगर मैं बाद सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहां पर ठीक है आप देख लो अब यह क्याने कि जो डबल ए आई की जो वेकंसी ओपन होनी है वो कबसे ओप्रिंग डेट इसका क्या है ओप्रिंग डेट फर्स्ट अप नॉवंबर है और यह पूरा एक महिन आप क्य के बाद अभी इसका जो एक्जाम होगा ओन LYन मोन होगा वट अभी तक इसका कोई डेट मेंसर नहीं है तो डेट अभी एनाउंस नहीं है यह आप मान के साफ चल सकते हो कि इसका जो इग्रू अब दिसंबर, दिसंबर के फर्स्ट वीक में या लिक一次 का एक्जाम बान के सल सक कि अगर मैं बोलू कि अगर एक्जाम डिट कितना 30 अपना उंबर तक लाश्ट डिट फॉर्म फिलिंग के लाश्ट डिट है तो बहुत जड़ा चांस है कि उसके बाद बहुत जल्दी किया करवा लेंगी यह अपना एक्जाम भी कंडिट करवा लेंगे ठीक है अब आप जो स बाकि आप देख सकते हैं यहां पर से महीं बात है इंपोर्टेंट इंस्ट्रेक्शन में एज एंड एज एंड और एलिजिबल्टी क्रेक्ट्रेस सैल भी रेकोंट एज थर्टियद आप नॉवंबर ठीक है यह फार्म आपको क्या करना है बहुत ही अच्छी वेकंसी है बस आपका फोट जो सैलरी आप निकल काती है और मेरा मालना है कि जेए के लिए जेए पोस्ट के लिए यह बहुत ही हैंसम सैलरी है ठीक इतनी सैलरी आपको किसी और डिपार्टमेंट में देखने को सायद ना मिले ठीक है यह एक यह नोटिफिकेशन हो गया किसके लिए डबल ए आई के लिए और अब मैं बात करूँ कि अगर अब जैसा कि मैंने आपको पता है कि यह जो एक्जाम है यह इसके पहले जितनी बार भी एक्जाम हुआ है बहुत कम टाइम में मतलब आप बोल सकते हो कि अभी आपके पास 30 अब नॉवंबर को इसका एक्जाम डेट का फॉर्म फिलिंग का डेट खतम होगा और उसके बास दिसंबर के चांस है दिसंबर में आपसे एक्जाम कर वाली आ जाएगा तो अब आपके बहुत कम टाइम है इसलिए हमने क्या किया आपके लिए अब आपको करन आपको मिलते हैं जहां कहीं से भी इस ज्याम के आप उनके पिवाक्यू लगा लेजाए उसके बाद अगर आपको ठीके उसके बाद अगर आपको नए क्वेल डिजाइन हमने क्या करा एक मौक आपके लिए डिजाइन करा है जिसमें आप देख सकते हो जो माक को प्राइस है सब्सक्राइब कर सकते हैं इस पोस्ट के लिए तो मेरा मानना है कि आप देखो गाने इस से अच्छी आपको इस पोस्ट के लिए आपको और किसी डिपार्टमेंट में देखनों को नहीं मिलेगा ठीक है तो आप कर लो आप एक काम को लिए यह ट्रेस्टी आप क्या कर सकते हो जोइन कर सकते हो और अपने प्रिप्रेशन को ज्यादा इन्हेंस कर सकते हो थैंक्यू थैंक्यू अप्रियो